एक बूढ़ी महिला पर पागल सांड के हमले की सीसी टीवी में गैद हुई ये तस्वीरें बेहद खौफनाक हैं लेकिन साथ ही ये एक बच्चे की बेमिसाल बहादुरी और अपनी दादी के लिए उसके गहरे प्यार की कहानी भी कहती हैं सांड ने गली में अकेली जा रही दादी पर हमला किया तो पोता बचाने के लिए दोड़ा दोड़ा आया सांड उस पर भी तूट पड़ा लड़का किसी तरह बचा सांड का फिर से हमला करना तै था लड़के के पास भागने का मौका था लेकिन दादी को अकेला कैसे छोड़ देता वो दादी को सम्हालने में लग गया इस बीच आस पडोस के घरों से भी कुछ लोग शोर सुनकर बाहर निकल आये लेकिन जब तक कि वो कुछ कर पाते सांड ने अगला हमला बोल दिया सांड के हमले से दादी और पोता फिर गिर पड़े इस बीच लाठी लेकर आए एक शक्स ने सांड को काबू करने की कोशिश की इधर लड़का फिर उठ खड़ा हुआ और दादी को सम्हालने लगा उसे लेकर आखिर तक इस बच्चे का अपने दादी के लिए बे इंतहा प्यार नज़र आता है सांड के हमले में वो भी घायल हुआ जाहिर है डरा भी बहुत होगा लेकिन दादी को अकेला छोड़कर भागा नहीं सोशल मीडिया पर ये वीडियो अब वारल हो चुका है और लोग बच्चे की बहादुरी को सलाम करते हुए सरकार से उसे इनाम देने की मांग कर रहे हैं NBT Online की रिपोर्ट